Hello students, my name is Azhar Khan and welcome to my YouTube channel Khantrickster. This is lecture number 10 Dice of Reasoning Part 3 Open Dice. तो आज की इस क्लास में हम डिस्कस करेंगे वो सभी क्वेश्चंस जो open dice से आपसे पूछे जा चुके हैं या पूछे जा सकते हैं, इसलिए इस लेक्चर को एंड तक जरूर देखें। तो सबसे पहले पढ़ लेते हैं कि open dice से कितनी फॉर्म्स पॉसिबल हो सकती हैं। तो यहां पर मैंने ड्रॉ कर दिए टोटल एट फॉर्म्स और आपका टास्क क्या रहेगा इसमें अपोजिट फेसेस को फाइंड करना। तो देखिए यहां पर फर्स्ट फिगर में अगर मैं अपोजिट फेसेस फाइंड करूं तो टू और फोर जो बाहर आपको स्क्वायर्स नजर आएंगे वो एक दूसरे के क्या होंगे, अपोजिट होंगे। जैसे टू और फोर एक दूसरे के अपोजिट हैं, वन और सिक्स एक दूसरे के अपोजिट हैं, टू एंड सिक्स यहां पर अपोजिट हैं, टू एंड फाइव अपोजिट हैं, राइट। और बाकी के जो नंबर्स बचे, जैसे मैं यहां पर लिख लेता हूं टू और फोर एक दूसरे के अपोजिट रहेंगे, राइट। और बाकी देखिए ऑल्टरनेट देखते हैं हम, वन एंड फाइव एक दूसरे के अपोजिट एंड थ्री एंड सिक्स एक दूसरे के अपोजिट। अगर आपको आंसर्स चेक करने हैं तो आप एक डाइस लीजिएगा, उसको ओपन करके उनमें नंबर्स लिख के फिर ऐसे आप बंद करके क्लोज देखेंगे और एक दूसरे के अपोजिट नंबर्स देखेंगे तो आपको यही आंसर मिलेगा, ठीक है। अब देखें वन और सिक्स यहां पर अपोजिट आ गए, वन और सिक्स अपोजिट आ गए। अब देन क्या देखना है, ऑल्टरनेट टू और फोर एक दूसरे के अपोजिट, then three and five एक दूसरे के अपोजिट, राइट। अब यहां पर देखिए टू एंड सिक्स एक, एक दूसरे के अपोजिट हैं, वन एंड फोर एक दूसरे के अपोजिट हैं and three and five opposite numbers. Then यहां पर two and five opposite, one and four and three and six यहां पर, ठीक है। अब यहां पर देखिए यहां पर कोई एक स्क्वायर दो स्क्वायर बाहर नहीं है, तो इस केस में आपको सिंपल क्या करना है, ऑल्टरनेट देखना है। वन और थ्री एक दूसरे के अपोजिट रहेंगे, ठीक है, और टू एंड फाइव एक दूसरे के अपोजिट रहेंगे और फोर एंड सिक्स एक दूसरे के अपोजिट रहेंगे। तो ऑल्टरनेट का कॉन्सेप्ट है यहां पर भी। अब यहां पर देखिए ये कुछ डिफरेंट है, इसने क्या किया, एक फेस के चार पार्ट्स कर दिए। जैसे यहां पर सिक्स नंबर नजर नहीं आ रहा, सिक्स नंबर नजर नहीं आ रहा, तो इसके क्या करा है उसने चार पार्ट कर दिए, ठीक है। एक पार्ट को यहां पर रख दिया, एक पार्ट को यहां, एक पार्ट को यहां, एक पार्ट को यहां। तो मैंने क्या किया, जब मैंने इसको क्लोज मतलब इसको जोड़ा तो कुछ इस तरीके से ये फेस नजर आएगा, ठीक है। जो प्लस है वो यहां पर, मल्टीप्लाई का साइन यहां, माइनस का साइन यहां और इक्वल टू का साइन यहां पर। अब क्वेश्चन है कि ये वाला फेस किसके अपोजिट होगा। देखिए जब आप क्लोज करेंगे तो ये अपोजिट किसके आएगा, थ्री के आएगा, तो ये अपोजिट किसके होगा, थ्री के। और बाकी के जो नंबर्स बचे वही ऑल्टरनेट, वन फाइव के अपोजिट एंड टू फोर के अपोजिट। क्लियर है? देन चलते हैं सेवन फॉर्म पे, अपने सेवन फॉर्म पे चलेंगे। देखिए अब इसने क्या किया, पहले तो क्रॉस करके उसने चार पार्टीशन किए थे, लेकिन इस बार क्या किया उसने कुछ इस तरीके से डिवीजन कर दिया, स्क्वायर की शेप में चार पार्ट कर दिए और चारों को एक एक कॉर्नर पर रख दिया, ठीक है। क्वेश्चन वही है, अब इसको ये हम जोड़ेंगे जब इसको, तो ये फेस कुछ इस तरीके से नजर आएगा।
Minus and plus, minus and plus यहाँ पर ऊपर आ गए, देन मल्टीप्लाई और इक्वल टू यहाँ पर आ गए। अब क्वेश्चन सेम है, इसके अपोजिट कौन सा फेस होगा, वही थ्री जो सेंटर में है, इसके अपोजिट क्या रहेगा थ्री, और बाकी के वन फाइव के अपोजिट एंड टू फोर के opposite, right. And last form है हमारी। अब देखिए इसने कैसे डिवाइड किया, अब एक फेस को इसने इस तरीके से डिवाइड किया, दो फेस को डिवाइड कर दिया। देखिए यहाँ पर, अ, वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स नहीं है, तो फाइव और सिक्स की जगह क्या किया उसने, इनका डबल डिवीजन कर दिया इस तरीके से रेक्टेंगल की शेप में, है ना। अब देखिए तो माइ-, जब इसको हम जोड़ेंगे तो एक फेस हमारा नजर आएगा माइनस और मल्टीप्लाई, ये एक साथ होंगे, और एक फेस नजर आएगा प्लस और इक्वल टू, ये दोनों एक साथ होंगे। और क्वेश्चन है क्या कौन कौन से फेस एक दूसरे के अपोजिट रहेंगे। देखिए जब ये वाली फॉर्म हो तो ये एक दूसरे के अपोजिट रहते हैं, ये याद रखिएगा हमेशा, ये एक दूसरे के अपोजिट रहते हैं। देन बाकी के जो नंबर्स बचे वन थ्री के अपोजिट एंड टू फोर के अपोजिट, वही ऑल्टरनेट का कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो इस अब करेंगे उन क्वेश्चंस को जो इंपॉर्टेंट हो सकते हैं एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो चलिए शुरू करते हैं। सो क्वेश्चन नंबर वन है, आपको open dice गिवन है और बंद करने के बाद वो कैसा नजर आएगा ये आपको इसमें से चूज करना है कि A B C D option में से आपको सिलेक्ट करना है कि कौन सा डाइस पॉसिबल हो सकता है, ठीक है। लेकिन उससे पहले अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक लाइक हमें मोटिवेट करता है कि हम आपके लिए और वीडियोज लेकर आए, ठीक है। तो चलते हैं क्वेश्चन पर। सो, यहाँ पर देखिए सबसे पहला आपका टास्क रहेगा कि अपोजिट फेसेस फाइंड करना। यहाँ पर जो आउटसाइड है फाइव और थ्री एक दूसरे के अपोजिट रहेंगे, टू और फोर और एक दूसरे के अपोजिट रहेंगे, एंड वन एंड सिक्स एक दूसरे के अपोजिट रहेंगे, ठीक है। आप अपोजिट फेसेस फाइंड कर लिए तो कौन सी पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, याद रखिएगा जो अपोजिट नंबर्स होते हैं वो एक दूसरे के साथ में नहीं होते, यानी कि साथ सामने से नजर नहीं आते। जैसे यहाँ पर अगर थ्री, थ्री, सिक्स और वन सामने नजर आ रहे हैं तो ये एक दूसरे के कभी अपोजिट नहीं होंगे, राइट। अब देखिए फाइव और थ्री एक दूसरे के अपोजिट हैं तो फाइव और थ्री यहाँ सामने नजर आ, नजर आ रहे हैं, तो ये तो पॉसिबिलिटी नहीं हो सकती क्योंकि ये अपोजिट फेसेस हैं, ठीक है। देन टू और फोर एक दूसरे के अपोजिट हैं, तो टू एंड फोर हमें ऑप्शन में सी में नजर आ रहे हैं, तो ये पॉसिबिलिटी भी कैंसिल। देन वन और सिक्स अपोजिट नजर आ रहे हैं, तो यहां पर देखिए एक साथ में, तो ये भी पॉसिबिलिटी इनकरेक्ट। तो राइट ऑप्शन कौन सा होगा, option number D, right. Then question number two देखिए इस टाइप से भी आपके क्वेश्चंस आते हैं, कुछ नंबर्स की जगह आपको या तो कुछ पैटर्न ड्रॉ कर देता है वो, या फिर कोई सिंबल्स प्रोवाइड कर देता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये ब्लैंक है, और ये सिर्फ दो सिंबल दे रखे हैं, यहाँ पर ये डॉट दे दिया और यहाँ पर लाइन दे दी। इसी की हेल्प से आप फाइंड करेंगे। तो देखिए अगर मैं अपोजिट फेस फाइंड करूं तो इसके अपोजिट ये वाला फेस होगा, यानी कि ब्लैंक के अपोजिट ब्लैंक, ठीक है। तो ब्लैंक के अपोजिट ब्लैंक में कर देता हूं। देन यहाँ पर इस ब्लैंक के अपोजिट ये वाला, दो ब्लैंक के अपोजिट दोनों ब्लैंक हो गए फेसेस, और ये डॉट इसके अपोजिट होगा, ये डॉट इसके अपोजिट फेस होगा। बस इसी की हेल्प से हमें फाइंड करना है अपना करेक्ट आंसर कि फोल्ड करने के बाद ये फिगर कैसे नजर आएगी। तो यहाँ पर देखिए ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट हैं, तो यानी कि ये नजर, सामने से नजर नहीं आने चाहिए। तो ऑप्शन नंबर ए भी गलत, ऑप्शन नंबर सी भी गलत, ऑप्शन नंबर डी भी गलत। तो राइट आंसर कौन सा बचा, सिर्फ हमारा ऑप्शन नंबर बी। अब करेंगे दो और क्वेश्चन जो हमने सेवन, तो अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। सो क्वेश्चन नंबर थ्री में open dice आपको ये गिवन है, आपको फाइंड करना है कि कौन कौन सी फिगर पॉसिबल हो सकती हैं। ये ऑप्शंस दिए हुए हैं आपको ए बी सी डी, ठीक है। तो सबसे पहला टास्क क्या रहेगा, आपको अपोजिट फेसेस फाइंड करना। तो यहाँ पर देखिए अपोजिट फेसेस फाइंड कर लेते हैं हम। ये फेस इसके अपोजिट होगा, ये फेस इसके अपोजिट होगा, दोनों एम्प्टी हैं। और ये जो सेंटर्ड फेस है ये किसके अपोजिट होगा, इन चारों को जोड़कर। ये हम फॉर्म पढ़ चुके हैं पहले, इस तरीके से ये, ये एक दूसरे के अपोजिट होंगे यहाँ पर, और ये एक दूसरे के अपोजिट, ठीक है। तो एक फेस ये वाला रहेगा हमारा, राइट। तो ये अपोजिट किसके होगा, एम्प्टी वाले के, जो ये सेंटर में, ये हम पढ़ चुके हैं, ठीक है। अब ऑप्शंस देख लेते हैं, यहाँ पर पहले फिगर्स देख लेते हैं कौन कौन सी पॉसिबल है, देन जाएंगे ऑप्शंस पर। तो देखिए ए फिगर में ये वाली, ये वाला फेस इसके अपोजिट है, तो एम्प्टी स्पेस नहीं होना चाहिए। लेकिन यहाँ पर देखिए दो एम्प्टी स्पेस और हैं, तो पॉसिबिलिटी ये हो सकती है, है ना। अब डॉट के अपोजिट देखिए ये, आ, ये वाला डॉट है, ये सर्कल है, बस ये नहीं होना चाहिए इसके सामने, है ना। तो इसका मतलब ये करेक्ट है, ये पॉसिबल हो सकती है। देन बी पर देखते हैं, यहाँ पर एम्प्टी के अपोजिट एम्प्टी नहीं होना चाहिए, है ना, मतलब अपोजिट, अपोजिट फेसेस हैं एम्प्टी और एम्प्टी यहाँ पर देखिए, लेकिन यहाँ पर एक एम्प्टी बॉक्स और है, है ना। क्या पता ये वाला एम्प्टी बॉक्स इसके अपोजिट यहाँ पर सेम फेसेस हो, है ना, तो ये पॉसिबिलिटी है। और ये वाला देखिए ये सर्कल इसके डॉट के अपोजिट है, तो यहाँ डॉट नहीं होना चाहिए। तो सारी पॉसिबिलिटीज यहाँ पर, अ, वैलिड हैं, तो इसका मतलब ऑप्शन बी भी हमारा करेक्ट ऑप्शन है। तो यहाँ पर देखिए थर्ड सी फिगर में आपको ये दोनों ओवरलैप कर दी उसने, ये वा, ये वाली डॉट और ये सर्कल ओवरलैप कर दिया, तो ये तो पॉसिबल हो ही नहीं सकता, इसका मतलब ये इनकरेक्ट है। अब यहाँ पर देखिए डी में आपको सिर्फ, आ, ये वाले, ये वाला जो पोर्शन था फोर्थ पोर्शन, इसको इस तरीके से उसने दिखा दिया, तो ये तो हो ही नहीं सकता। ये फेस जब क्लोज करेंगे तो ये फेस एक साथ आना चाहिए, तो ऑप्शन डी भी हमारा इनकरेक्ट हो गया। तो राइट आंसर क्या होगा, A and B only, right. So option A is correct. अब देखिए लास्ट क्वेश्चन पर मूव ऑन करते हैं। इस तरीके से आपको फिगर दे रखी है। सबसे पहला टास्क क्या रहेगा हमारा, अपोजिट फेसेस को फाइंड करना। तो यहाँ पर देखिए ये एम्प्टी इसके अपोजिट, ये डॉट एम्प्टी के अपोजिट, और ये दोनों एक दूसरे के अपोजिट, ये हम पढ़ चुके हैं पहले ही, राइट। अब देखिए फिगर्स पर मूव ऑन करते हैं। यहाँ पर देखिए आ, ये वाला, ये अपोजिट, जो अपोजिट फेसेस होते हैं वो सामने नजर नहीं आते हैं ना, तो यहाँ पर देखिए इसके अपोजिट ये वाला है, ये वाली फिगर है सेम, तो ये सामने नहीं होना चाहिए, तो ये वैलिड है, ठीक है। और डॉट के अपोजिट क्या है, एम्प्टी स्पेस है, लेकिन एम्प्टी स्पेस एक और है, इसका मतलब ये पॉसिबिलिटी करेक्ट है, ये हो सकती है फिगर हम अगर हम क्लोज करें तो, राइट। अब देखिए बी ऑप्शन पर जाते हैं, इसके अपोजिट दूसरा नहीं होना चाहिए, ये वाली जो फिगर है ना देखिए ये कलर्ड और ये वाला कलर्ड एक साथ नहीं होना चाहिए, तो पॉसिबिलिटी वैलिड रहती है। यहाँ पर देखिए एम्प्टी और एम्प्टी और एक एम्प्टी और है, तो इसका मतलब बी भी करेक्ट। सी पर चलते हैं, देखिए डॉट के साथ एम्प्टी स्पेस है, लेकिन दो एम्प्टी बॉक्स और हैं, तो इसका मतलब ये पॉसिबिलिटी है, और यहाँ पर कलर्ड और दूसरा कलर्ड नहीं दिया हुआ, तो ऑप्शन सी भी करेक्ट है। और ऐसे ही आप चेक करेंगे डी को, तो ऑप्शन डी भी आपको करेक्ट मिलेगा, राइट। तो हमारा ऑप्शन राइट कौन सा हुआ, option number D, A B C D, ठीक है। सो, आज की क्लास में सिर्फ इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेयर जरूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much for watching the video.